खेलो फ्रेंट्स कैसे आप आशाय की आप सब ठीक होंगे तो फ्रेंट्स आज हम आपके लिए लेकर आए है नई रेस्पी और आज हम आपको जो रेस्पी बना कर दिखाएंगे वो उसी मिल्क पोडल से बनाएंगे जो की हमें अंगडवारी में बिलता है तो देखी अपने वीडियो में बताया है कि इसके अंदर पिसे हुचिनी पहले से विलेबल होती है तो इसलिए आप इसमें मिठा बिल्कुल ना मिलाएं मिना मिठे की भी आपकी मिठाईयां बहुती स्वादिश्ट और अच्छे बनेगी यह मैंने इक लास दोड लिया हुआ है अब हम अब करेंगी जैसे हमने पहले पताया था हम इसमें डालेंगी एक तमझगी आज आपको जैसे पेड़ी बना कर लेंगी आपको बहुत ही पस्ताइब और बहुती स्वादिश्ट लगेंगी तो देखिए आप देख सकते हमारा घीरे-दीरे मेल्ट हो रहा है आपको अपने जैसे को अच्छे से मेल्ट कर लेना है देखिए आपको की मेल्ट हो चुका है अब मैं इसमें डालूंगी गलास दूद और इस एचे से बॉइल होने दूँगी अंगरवारी में हमें जो यह मिल्कवार मिलता है इसकी कई फ्लेवर आते हैं इसमें चोकलर फ्लेवर भी आता है जैसे कि हमने आपको बदाता है तैसे आपको बोल करना है अब हम इसके थोड़ा तोड़ा करके अपनी दूद में जाएंगे हमारा डूढ़ा पोलच का है अब एकना है दम इसमें डालना है ङृद फेसंगी थिरेखमें ड़ूरा टीकिंगें चीकर् leяс करेंगी ज़से कि आपको बता देते हूँ यह नियुके अव है लिए आपको इस बात का खास दियान लखना है कि इसे आपको नीचे के तर्स बिल्कुल लगने देना है तो अब मैं इसे लो फ्लेम पर ब्राऊंगी थे आप देख सकते हैं हमारे मिल्कोर डलने के बाद हमारा दूद काफी अच्छा हो चुका है तो अब मैं इसे इसी तरह हिलाते में डालूंगी वन स्पून खी कि मैंने देशी भी लेया हुआ है मिठाई कोई भी हो अगर आप इसमें देशी खीका यूज करेंगे तो आपकी मिठाई बहुत ही स्वाधिश्ट और अच्छे बनेगी तो हम स्वेसे अपनी उसी प्रोसेस पे आ जाते हैं इसकी हिलाने वाली पेड़े वाली कंडिशन में नहीं आ जाता है आपके पेड़े बिल्कुल खलवाई जैसे पेड़े बनेंगे इसे आप एक बार खाओगे तो आप वार बार बना कर खाओगे और कमाल की चीज तो यह है कि आपको इसमें ज्यादा वहनस की जरूरत भी नहीं होगी यह 10-15 मि आपको फटा-फट के पेड़े बना कर दिखा रही हूं जो कि आप फटा-फट खलपे आसानी सी बना सकते हो और सिर्फ एक ग्लास दूर और अपने मिल्क पौडर से ज्यादा आपको इमिरेटगी भी जरूरत रही होगी इस पौड़े तो आप फ्रेंस एकशते हो यह काफी काड़ा हो रहा है जरी यह बिल्कुल रब्णी जैसा हो चुका है जैसे कि हम रबड़ी तैयार करते हैं उस्पकार का तो आपको इसे थोड़ा ठाइक करना है इसलिए वे थोड़ी जरूर जो दिए खोओ जरूर देती तो आप इसे उतार देंगे या फिर इसी तरह रखा रहने देगे ताकि यह थंदा हो जाए अब मैं इसे 10-15 मिंट के लिए ऐसे थंदा होने के लिए छोड़ देती हूं अब हम इसमें बनाएंगे पेड़े तो अब मैं इसे हाथ से आपको टचकर के लिखाते हूं यह काफी थंदा हो चुका है तो आइए फेंट अब मैं इसके पेड़े बना लेती हूं मैं सिब से पहले इसमें छोटे से बॉल्स उठाऊंगे और इसे पेड़ों के सेफ दोनगी इस परकार आप अपने हाथों को चुकिना करूँगी और इसे परकार इसे पेड़े वाली सेफ दे दोनगी देखिये आपको एक एकर के इस इफे त्रह सभी बिल्दे बना कर तया कर चुके हैं और यह पेड़ी बुटू बच्का की पेड़ी जीसे लगेंगे और यह बहुत ही स्वादिश्ट लगेंगे क्योंकि घर पर हम कोई भी इंग्रेट बनाते हैं तो वह बहुत ही अच्छा और वह भी बढ़िया बनता है तो आप इस एक बार गुरू ट्राइए की अब हम दूसरी प्रेट में रखेंगे आप एक मिल्क कोड़ो के थैले में 10-15 प्रेड़े बनाकर तयार कर सकते हो और यह बहुत ही स्वादिश और बहुत ही अच्छे लगेंगे शेप आप इसे पतली भी दे सकते हैं या इसे छोटे भी बना सकते हो लेकिन यह मैं मेडियम करता होती है लेकिन हमें यह नहीं पता होता है कि हम उस दिसका क्या बनाई या क्या ट्राइए करें तो आप अपनी जो अंगड़वारी में जो मिल्क पॉडर मिलता है उसे वेश्टना जाने दे खर पर आप अपने बाच्चों को इसके पेड़ी या फिर मिठाई कुछ भी पंद्रा पेड़ी बनकर तैयार हो चुके हैं आप देख सकते हूं अभी थोड़ी हमारा जो प्रेष्ट है वह थोड़ा पतला है अगर आप इसे देस्ते पिंद्रा मिठ के लिए फ्रीज में रपते की तो काफी टाइड हो जाएगा से आपकी पेड़ी बहुत अच्छे ब आप इसकी गारनेश के लिए मैं इसकी ऊपर एकंगी विए धूड़ा पिष्टा थो एक इक करके बिनत्र कर फिस तरल अगया रही है Yeah रही है तो देकिए हॉममेड बेरे बनकर स्वझा हो चके हैं यह काफी ऑच्छे उप अशन आप देख सकते हों तो अगर आपको हमारी रेस्टिप बसंद आई हो तो हमारी वीडियो को अभी के भी लाइक कीजी अपरे दोस्तों में शीन कीजी और हमारे चैनल को सुब्सक्राइब करना ना भूले और फ्रेंट साथ हुए रोके सिशन पर जरू दबाई ताकि आपको हम अगली फिर से ऐसे ही नहीं रेसिपिक साथ फिर से आपसे मुलाकात होगी तब तक के लिए नमश्काइब कर दो कर दो कर दो कर दो